गोरकपूर जनलिस्ट एसोसिसन की सदस्यों सहीत नई कारिकारनी का सपत ग्रहन समारो रविवार को गोरकपूर कलब की सभागार में संपन हुआ गोरकपूर जनलिस्ट एसोसिसन के अध्यक्ष रतनाकर सिंग वा पूर्व केंद्रिये वित राज्यमंत्री वा राज्यसबा सांसा स्योप्रताप सुकला ने सभी पधधिकारियों एवं सदस्यों को सम्विधान की प्रस्तावना का सपत दिलाया जिसके संबन्द में गोरकप गोरकपूर जनलिस्ट एसोसिसन के अध्यक्ष रतनाकर सिंग वा पूर्व केंद्रिये वित राज्यमंत्री वा राज्यसबा सांसा स्योप्रताप सुकला ने कहा प्लीज़ प्रिकालियों प्लीज़ प्लीज़ शुर्वाट्व और गोजे की समस्त गोजे पैवार की ओर से स्वागत करती हूं मौन पर रेका ना जान वान प्राइब ना श्राइब सारी दे हम को बसा पना ध्यान पे ही दिर सते आना पर इचोटी सिन्हार में पन्रकान को अखलों जाने को अखलों भी तरिक में इड़ा है अर दिसी सबाखेले, मंचांसे अदिनों आजारिवीश पादर भुजेगे हर सबसे सही यहां पधिनों का सबस्थ एक अधिनों का सबस्थ देंगे शबत लेता हूँ कि मैं गोरत्व जनुवेस एसेशेशन के सप्रिधान के रूप कार्ज और आचरण करूगा मैं पत्रकारता की मार वाल जादा और गरिना को सदर बनाया को जिसे पत्रकारता सरुकार का हरन हो मैं देश के संबिधान इश्वर मेरी मदत करें दल्यवाद डाचरण के घ्लगालिया कामाी टावा उजसे एक करूप खलेद कर दालिया इंतिकाम में हमेशा कुछ करेने से उता ही रहेंगी जो अधर दाला में अधार बच्छे रहें आप जिनकी कजरों में दूर दूरूप होता था शब्ला अतार में देते हैं अधर बच्छे पीजिन आपने से भाएं एक जिरी एक जावरीर्ण करों अधर दूर अप्रेस्वा के काओं ऐता कुर अरदे जोड़े वाता विर्वूह को लिए अर्वूह कोईवे मेरख मेका में लिए जो प्रकाना। कर दिभरत ना काले व्स्टित करें जो के आंगे जो जो कि दिलागे जो के अगारेख़ ज़ेड्स काले निचे सुपेपरगटें। बनान आग, बना कबचिल ये येष, जाएम, जाएम खाक सबस्तिक, अजा बना करना चाया है आगे, ये ये club hai अधिके पत्रकारिता बहुत सम्मान किसी को दिलाती है और पत्रकार अपने दिर्शी से समाज के हर वर्ग को देखता है हर घटनाओं का गवाह होता है और उसकी यही सबसे बड़ी खूर्शूर्थी होती है कि वह घटनाओं को यथा देखा अपने शब्दों में उसका वड़न हरता है मुझे प्रसंदता है कि गोरगपूर जनलिस्ट इस्योशेशन के लोगों ने मुझे यहां आमंतिर किया और मैं उनको इस बात के जो सपत लिये उनको इस बात के शुभकामना दूंगा जो सपत लिया है उनको पत्रकारिता के धर्वकार निश्चित वूप से निरवा कर है कि पत्रकारिता बहुत कमजोर है और बहुत मजबूत है दोनों है मजबूती उनके शब्दों में है और कमजोर उनकी भावनाओं में है बावना और शब्दों को दोनों को अगर ले करके चलेगा तो समाज का सही अर्थों में पड़ते बें मुखो दा करके पुस्क पर इस प्रकार के घटना की जाती है तो अनुशित लूँसे निंदनी है क्योंकि पत्रकार के पक्षका नहीं होता है इसाभी को आज गोरक और ज सभी सदस्त करते हैं क्योंकि सबसे पहले हम किसी संस्था में एक सदस्त के रूप में आते हैं उसके बाद सुविधा के अनुसार सदस्ता को हम लोग कुछ पदाधिकारियों में बाठते हैं कारी की सुगमता के लिए लेकिन जहां तक शपत की बात आती है करतवी निष्ठ की बात आती है संभीधान के पालन की बात आती है तो हर सदस को करना होता है इसलिए हम सारे सदस लो इसका शपत करते हैं